बांके बिहारी लाल की जय। जय राधे। बहुत ही आनंद का विषय है यहाँ के वार्षिकोत्सव में वृंदावन के एक परम पवित्र भूमि में ऐसे निमित्त से आना हुआ। हम लोग तो अधिकतर हिमालय क्षेत्र में ही रहते हैं। कभी कभी शीतकाल के समय में यात्रा करते हैं, वैसे गर्मी के समय में तो नीचे नहीं उतरते। लेकिन पिछले बार जब व्यास जी से वहाँ कथा में मेलन हुआ तो प्रसंगवश एकाएक उन्होंने कहा कि इस बार आप हमारे वार्षिकोत्सव में आएँगे। तो मेरे भी मन में ये रहा, मैं बहुत साल हो गया वृंदावन आकर के, जब मैं पूर्वाश्रम छोड़ करके हिमालय की ओर जा रहा था तो सबसे पहले यहीं आया था। तो कुछ समय यहाँ रहा। यहाँ एक सात शिविर, क्या एक मंदिर है सात? हाँ षटशिखर मंदिर है, वहीं रहा था। ये 94 की बात है। तो उसके बाद हिमालय चला गया, वहाँ अध्ययन हुआ और हमारे जो विद्यागुरु रहे अभी भी जीवित हैं, स्वामी जी परम पूज्य विष्णु तीर्थ जी महाराज। हम परम पूज्य चैतन्यानंद स्वामी जी से भी अध्ययन किए हैं, विष्णु तीर्थ जी भी अध्ययन किए। महाराज जी तेरह साल में गृह त्याग कर वृंदावन में रह करके पूरे भागवत का अध्ययन किया, श्लोकों को पूरा कंठस्थ किया। उसके बाद वे काशी चले गए अध्ययन के लिए। फिर काशी से ऋषिकेश कैलाश आश्रम में अध्ययन किया और अभी कई साल से हमारे Brahmavidya Peeth में रहते हैं। तो स्वामी जी से भी वृंदावन के बारे में और भागवत का श्रवण करने का अवसर मिला है।
देखिए, मैं एक बड़ा प्रवचन करने के लिए नहीं सोच रहा हूं। एक संवाद कि हमारी ये संस्कृति, हमारी ये संस्कृति में पुराणों का स्थान, मुझे लगता है कि मुझे इस ओर गवेषणा करने के, चिंतन करने का अवसर उपनिषदों के अध्ययन करते हुए प्राप्त हुआ, क्योंकि उपनिषदों में अनेकों स्थान में इतिहास पुराणाभ्याम ये शब्द आया है। छांदोग्य उपनिषद में आप देखेंगे तीन बार इतिहास पुराण की बात करते हैं उपनिषद। बृहदारण्यक उपनिषद, जो उपनिषदों में सबसे बृहत्तम उपनिषद है, माना आज तक जितने उपनिषदें प्राप्त हुई है उनमें बृहत्तम उपनिषद बृहदारण्यक है। तो बृहदारण्यक उपनिषद में भी पुराणों के विषय में चर्चा आई। तो हम वेदांत के अध्ययन के साथ साथ दर्शन शास्त्र के भी अध्ययन करते ही है, व्याकरण आदि। तो ये विचार हुआ कि उपनिषदों में पुराणों का उल्लेख और उसका क्या स्थान है, क्या महत्व है, वहीं से ये विचार आरंभ हुआ। आपको एक अलग सा लगेगा। हम जब अभी भागवत पुराण के ही श्रवण कर रहे हैं और व्यास जी के मधुर वाणी से जब श्रवण करते हैं तो उसमें डूब जाते हैं, तो उससे जो रस का अनुभव होता है, ये रस और उस रस को जब हम ज्ञान के साथ तुलना करते हैं, उस रस को जब हम अपने जीवन में कर्म के साथ मिलाते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ शंकाएं आ जाती हैं।
जैसा हम कहीं प्रवचन करने जाते हैं, हमारी वेशभूषा देख करके लोग पूछते हैं, आप क्या ज्ञानी हैं? अर्थात आप ज्ञान की बात करते होंगे। आज व्यास जी ने बहुत सुंदर कहा कि जो उत्तम ज्ञानी होते हैं वो उत्तम भक्त भी होते हैं, और जो उत्तम भक्त है वो उत्तम ज्ञानी है। अब जो चार दिन का जो मैं विषय सोचा, आपको इन्हीं विषयों में से कुछ चर्चा सुनाएंगे। अब ये जो रस की बात हम करते हैं, ये ज्ञान से अथवा कर्म से अलग कैसे, अलग हो सकता है क्या? कतई नहीं हो सकता। ये जो पुराणे बने हैं, व्यास जी ने जो पुराण लिखे हैं, इसका रहस्य महाभारत में एक जगह स्पष्ट करते हैं। महाभारत में आदि पर्व में प्रथम अध्याय में ऐसा दो श्लोक लिखे हैं। उसमें एक में कहते हैं कि इतिहास पुराणाभ्याम वेदम उपबृंहयेत। इतिहास और पुराणों से ही वेद की पुष्टि करें या वेद को पोषित करें। अब आप सोचिए, इतिहास पुराणों से वेद को कैसे पुष्ट करें? वेद के साथ इसका क्या संबंध है? क्योंकि वेद में क्या, वेद का लक्षण कहते हैं, अपौरुषेयम वाक्यम वेदः, प्रत्यक्ष अनुमान से जो प्राप्त नहीं होता है, प्रत्यक्षेण अनुमानेन जो प्राप्त नहीं होता है, उसी अर्थ को वेद कहता है। तो ऐसे वेद को पुराणों से पुष्ट करने के लिए व्यास जी स्वयं कहते हैं। इसमें है पूरा रस, क्योंकि वेद का जो तात्पर्य है वो मनन चिंतन के विषय है। कठिन तपस्या से दीर्घकाल तक मनन करेंगे तब कुछ वेद का अर्थ निकलेगा, उसके मंथन होकर के उसमें से कुछ सार निकलेगा। किंतु वही चीज को जब आप पुराणों से श्रवण करते हैं तो आपको प्रत्यक्ष उसका अनुभव होता है। जैसा हम प्रतिदिन कथा के समय में जो आनंद हमें होता है, जो हमारे मन मग्न हो जाते हैं तीन, साढ़े तीन घंटे के लिए। अब आज के समय में आप सोचिए, यदि ये सत्य नहीं है, साढ़े तीन घंटे तक आप बैठेंगे कैसे? तो वो अनुभूति अब घंटों वेद में चिंतन करने पर शायद नहीं मिलेगा। इसका मतलब वेद में नहीं है ऐसा नहीं, उसके लिए हम अपने को अधिकारी सिद्ध नहीं किए। जब अधिकारी सिद्ध करेंगे तब तो हो जाएगा, लेकिन उसके लिए कितना प्रयत्न लगेगा। इसीलिए जो वेद जानता है, वेदांत जानता है, वही व्यक्ति इतिहास पुराणों को समझ सकता है, वही उसके विद्वान बन सकते हैं, क्योंकि दोनों का इतना तालमेल है। तो ये अर्थ जो इसका अंदर है, इसको शायद सदियों से नहीं समझा है। इसीलिए जो विदेशी जो पंडितों ने, पाश्चात्य पंडितों ने जो कुछ लिखा, उसी को दोहरा करके हमारे संस्कृति में लाए और सब लोग कहने लगे ये जो पुराण है ना, पुराण इतिहास, ये सब काल्पनिक कथाएं हैं, इसमें कोई सार नहीं, कथाएं हैं, कल्पित है। इसलिए हमारे यहां राम जी भी कल्पित हो गए, भगवान भी कल्पित है, गणेश जी भी कल्पित है, सब कल्पित हो गए। कितना गलत है देखिए। और जो भागवत का अध्ययन करते हैं, उसका श्रवण करते हैं, एक बार भी यदि श्रवण किया तो वो कभी भी नहीं कह सकता है कि यह कल्पित है। ऐसा लगता ही नहीं कि कल्पित कथा सुनने से यह आनंद होता है। स्वयं भगवान हमारे अंदर उतरता है ऐसा लगता है। शब्दों में भी वो माधुर्य और अर्थ में भी वो माधुर्य, यह अद्भुत संयोग, ये कोई संस्कारहीन व्यक्ति नहीं समझ सकता। मैं ये शब्द इसलिए प्रयोग कर रहा हूं कि उसका कोई और शब्द नहीं। संस्कारहीन जो भारतीय संस्कार में नहीं पला हो, वो इस अर्थ को नहीं समझ सकता। और हमारे को, स्कूल कॉलेजों में उन्हीं के लिखे हुए कॉपी करके लोग पढ़ाते रहते।
इसलिए उनको वो लगता ही नहीं, समझ में ही नहीं आता। और ये जो पुराण इतिहास है, ये वस्तुतः हमारी जो भारतीय संस्कृति, इसके असली इतिहास है। इसमें कल्पना कहां से आई? अभी प्रश्न ये होगा, कल्पना कहां से आई? कल्पना तो दिखती है कहीं कहीं, आश्चर्य दिखता है, अतिशयोक्ति दिखती है, काव्य भावनाएं दिखती है। ये कहां से आई, ये क्यों है? देखिए, भगवान का जो स्वरूप बताया ना, अब थोड़ी सी गहराई की बात करनी पड़ेगी यहां। सच्चिदानंद स्वरूप बताया, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे। इसमें सत अर्थात अस्तित्व, वजूद, जिसको अंग्रेजी में एग्जिस्टेंस कहते हैं, ठीक है। और चित्त अर्थात ज्ञान, बोध, जिसको अंग्रेजी में कॉन्शियसनेस कहते हैं। ये तो दो हो गया, ये कुछ बाद में बताएंगे। लेकिन तीसरा जो है आनंद, ये जो आनंद है, अब ये आनंद क्या चीज है, किसी को पूछेंगे तो तुरंत बता देंगे। आनंद माने अच्छा लगता है, है ना? जो अच्छा लगता है वो आनंद है। किंतु ये आनंद क्या बताया? ये आनंद आत्मा का, भगवान का स्वरूप है। हमारे यहां शास्त्रों में स्वरूप का अर्थ किया है अनपायित्वम स्वरूपत्वम, इतर अनपेक्षितम स्वरूपम, ऐसा होता है। स्वरूप का अर्थ है कि वो कभी भी उसको छोड़ नहीं सकता। जैसे आग है ना, अग्नि, अग्नि अपनी उष्णता को छोड़ नहीं सकती है। किसी भी स्थिति में अग्नि उष्णता को छोड़ नहीं सकती, क्योंकि वो उसका स्वरूप है। किंतु अग्नि प्रकाश को कभी छोड़ती है, क्योंकि कहीं जैसे तवा आदि में गर्म करते समय अग्नि तो है, प्रकाश नहीं है। प्रकाश उसका प्राकट्य रूप है, प्रकाश उसका स्वरूप नहीं है।
समझ रहे हैं? प्रकाश तो कभी अग्नि में होती है, कभी नहीं भी होती है, लेकिन उष्णता कभी अग्नि को त्यागती नहीं, अग्नि कभी उष्णता को नहीं त्यागती है। ये इसलिए स्वरूप है। ये तो प्रामाणिक नियम है, जो स्वरूप होता है वो बदलता नहीं। अब भगवान का स्वरूप यदि सच्चिदानंद है, आनंद है, तो ये इसका मतलब ये कभी हम छोड़ नहीं सकते, भगवान के स्वरूप में आनंद रहेगा ही। ये जो आनंद रस है, ये आनंद है। आनंदादेव खल्लु इमानि भूतानि जायन्ते, आनंदेन जातानि जीवन्ति, आनंदं प्रयन्ति अभिसंविशन्तीति आनंदं ब्रह्मे दिव्यजानात्। तैत्तिरीय श्रुति कहते हैं कि आनंद ही ब्रह्म है और आनंदादि एव खलु इमानि भूतानि जायन्ते, आनंद से ये सारे उत्पन्न होते हैं। जन्माद्यस्येतः आनंदेन जादान जीवंती, आनंदम प्रयंती, आनंद में जाके लीन हो जाते हैं, आनंद में जीवन चलाते हैं। आनंद ही ब्रह्म है। आनंदम ब्रह्मे दिव्य जानात्, आनंद को ब्रह्म रूप से जानो। अब देखिए, यदि यदि आप इसको आनंद को ब्रह्म रूप से, आत्म रूप से, भगवान रूप से जानने के लिए प्रयास करेंगे तो आपको पूरा तत्व समझ में आएगा, क्योंकि हम सब आनंद के पीछे हैं। प्राणी मात्र आनंद से ही अपने जीवन चलाते हैं। जहां आनंद मिलता है वहां प्राणी आकृष्ट होते हैं, उसी में अपने जीवन चलाते हैं। आनंद नहीं मिलेंगे तो एक क्षण भी शायद हम नहीं जी पाएंगे। वही उपनिषद कहते हैं, को ही एव अन्यात कप प्राण्यात यदि एष आनंदो न स्यात्। यदि आपके हृदय में प्रदीक्षिण आनंद का स्फुरण ना होता तो आप श्वासोच्छ्वास भी नहीं करते। को ही एव अन्यात का प्राण्यात, प्राण अपान की जो श्वासोच्छ्वास भी नहीं करते, ये आनंद अंदर हो रहा है। अब भगवान ने, भगवान वेद व्यास जी ने सोचा कि ये सब बातें उपनिषदों में हैं, अब इनको साधारण लोगों को जो इतने तपस्वी नहीं है, इतने विरक्त नहीं है, पूरे जीवन वेद वेदाध्ययन के लिए व्यतीत नहीं किया, व्याकरण शास्त्रादि का अध्ययन नहीं है, उनको इस भगवान का स्वरूप को कैसे समझाए?
इसलिए ये रस उत्पन्न हो गया। इस रस को आप आनंद को स्वरूप रसो वै सहा, उस रस को ही लिया। और वो रस को अलग अलग रूप में जब प्रकट किया तो काव्य रस भी बने, श्रृंगार रस भी बने, आनंद रस भी बने, भक्ति रस भी हो गया और भजन रस भी हो गया। ये सारे रस जो हमारे पास है, वो सब उसी आत्मा के हैं। इस बात को विस्तार करने के लिए, सरल से सरल बनाने के लिए पुराणों की उत्पत्ति हुई है। इसलिए कहा कि इतिहास पुराण नहीं अध्ययन करेंगे तो वेद का सार समझ में नहीं आएगा। मंत्रों को उच्चारण होंगे, लेकिन उसका सार समझ में नहीं आएगा। अब भागवत में ही देखिए जगह जगह इसको विस्तार से किया। आनंद का अनुभव हम करना चाहते हैं। हम भगवान से प्रेम क्यों करते हैं? आप कहेंगे भगवान हमें अच्छे लगते हैं। भगवान अच्छे क्यों लगते हैं? यदृच्छया मत्कथातौ जात श्रद्धस्तु यः पुमान। एकादश स्कंद में है ना? यदृच्छया मत कथादौ ज्यादा श्रद्धा, कहीं से कथा सुन करके मेरी श्रद्धा हो गई और पूर्ण रूप से विरक्त भी नहीं है, पूर्ण रूप से कामी भी नहीं है। भक्ति योगो अस्य सिद्धितः। वो एक श्लोक में भक्ति योग, ज्ञान योग तीनों के लिए बताया। तीनों कर्मयोगी के लिए अधिकारी कौन है, ज्ञान योग के लिए अधिकारी कौन है, भक्ति योग। अब भगवान हमें अच्छे लगते हैं, क्यों अच्छे लगते हैं? जो अपना होता है वो हमें अच्छे लगते हैं, ठीक है? जो अपने हम मानते हैं वो अच्छे लगते हैं। अथवा यूं कहें, जो हमें अच्छे लगते हैं उनको हम अपना मानते हैं। इसमें कौन सा ठीक है बताओ? जो अच्छे लगते हैं हम उनको अपना मानते हैं, अथवा जो अपना मानते हैं वे अच्छे लगते हैं। ये कौन सा सही है इसमें? दोनों सही है कि कोई एक सही है?
देखिए, हमें अच्छे लगते हैं इसलिए अपने मानते हैं, अपने मान करके अच्छे लगते हैं ऐसा नहीं है, इसमें जबरदस्ती नहीं होता। अपनापन आने के लिए आपको पहले अच्छा लगना होगा, अच्छा लगने से ही अपना हो सकता है, नहीं तो नाम अपना बोल देंगे, सब कुछ दिखा देंगे, हैप्पी बर्थडे सब बोल देंगे, लेकिन अपना नहीं होता। अपना तब है जब आपको अच्छे लगते हैं। अच्छे लगने का क्या लक्षण है? जिससे आनंद होता है वो ही अच्छे लगते हैं, जिससे सुख होता है वो अच्छे लगते हैं। अनुकूल वेतनीयम सुखम, ऐसा लक्षण किया है, जो अनुकूल लगता है वही सुख होता है। अब ये रहस्य को देखिए कि आत्मा का स्वरूप आनंद, और वो आनंद जहां आपको मिलता है वो आपको अच्छे लगते हैं, और उसके साथ आप एक हो जाते हैं। इसलिए जब हम कथा सुनते हैं, भगवान का नाम उच्चारण करते हैं, मन को ध्यान में लगाते हैं, हम जब समर्पण करते हैं, अपने अहंकार को त्यागते हैं, किसी भी स्थिति में आपने एक क्षण के लिए भी अपने अभिमान अहंकार को त्यागा तो वहीं आपको आनंद की प्राप्ति होती है। ये कथा सुनते सुनते ऐसा हो जाता है। भजन करते करते, जब हम अभी भजन सुन रहे थे आप, वो भजन करते करते ऐसे आनंद में पहुंच जाता है, हम भगवान के साथ, भगवान के जो आनंद स्वरूप के साथ एक हो जाते हैं। तब भगवान कहते हैं मैं सबके हृदय से अर्जुना तिष्ठति, में हृदय में आकर मैं रह जाता हूं। भगवान ने क्यों कहा कि जब संग, आ, मेरे नाम संकीर्तन होता है तो वहां मैं रहता हूं, क्यों कहा? क्योंकि जब नाम संकीर्तन होते हैं तो हमारे अंदर आनंद प्रकट होता है, उस आनंद के रूप में भगवान हमारे अंदर आ जाते हैं। भगवान रूप धारण करते हैं, वो एक उनकी एक कला है, एक सिद्धि है जो अवतार लेते हैं। जैसे अग्नि में प्रकाश प्रकट होता है, वो अग्नि की एक सिद्धि है, एक विशेष शक्ति है। लेकिन भगवान का स्वरूप जो है वो आपके अंदर नित्य विराजमान है।
जब आप समर्पण करके भक्ति भाव से अपने अहंकार को त्यागते हैं क्षण भर के लिए, तो आपको वो भगवान की प्राप्ति हो जाती है। ये प्राप्त कराने के लिए पुराणों का निर्माण हुआ है। ऐसे पुराणों को काल्पनिक कैसे कह सकते हैं? इतने ज्ञान भरे हुए हैं पुराणों में कि आज तक मुझे लगता है किसी ने एक पुराणों की एक अनुक्रमणिका नहीं बनाई। पुराणों में कितने विषयों की चर्चा है, नहीं बनाई है। हमने अभी दो पीएचडी स्टूडेंट्स को इसमें लगाया है कि उनको ये कहा, देखो आप लोग रिसर्च करते हैं तो इस विषय पे करो। ये बहुत जरूरी है क्योंकि इतने भ्रमित करके रखा है। तो आपको जहां से आनंद हो रहा है, भगवान के स्वरूप का दर्शन हो रहा है, ये काल्पनिक नहीं हो सकते हैं, ये पूरा सत्य है। ये व्रजभूमि है, यहां भगवान नित्य विराजते हैं। मथुरा के बारे में तो भगवान ने दशम स्कंद में स्वयं ही कहा, मैं नित्य यत्र सन्निहितो हरि, नित्य रहते हैं। मैं अपने गुरुजियों को कई बार पूछा कि इसका क्या तात्पर्य हो सकता है, जबकि पूरे जगत में भगवान रहते हैं, सर्वत्र विराजमान है, सभी के अंतर्यामी है, तो मथुरा को लेकर के विशेष वाक्य क्यों कहा ऐसा? तो वे कहते थे कि आप वहां जाके रह के देखो तब पता चलेगा, सत्य बात है। तो क्यों भगवान ने ऐसा कहा? ये वहां जाके रहना पड़ेगा, इसके लिए कोई तर्क नहीं है, कोई युक्ति नहीं है कि मथुरा को क्यों चुना, वहीं आके जन्म लिए, अवतार उनकी वहीं हुई। तो ये जो सत्य बातें हैं, ये बुद्धि से परे जो बातें हैं, उसको कैसे जानना है? अनुभव करके जानना है। आनंद को, प्रेम को अनुभव करके जानना होगा, भगवान के अस्तित्व को अनुभव करके जानना होगा। ये बातों बातों में नहीं आएगी। यहां कोई तर्क वितर्क न्याय सिद्धांत कुछ नहीं चलता है। आप अपना को त्यागो, कभी भी आपको अपना को त्यागने का अवसर मिले त्यागो, जहां प्रणाम करने का अवसर मिले प्रणाम करो, जो सद्गुण को अपना सकते हो उसको अपनाओ। और आज जैसी बात हो रही थी, जो मात्सर्य, लोभ, ये सब ऐसे शत्रु है कि बड़े बड़े विद्वानों को भी अपने काबू में कर देते, ऐसे शत्रु। इसलिए मात्सर्य, हमने एक बार स्वामी जी को पूछा था, स्वामी जी ऐसे ऐसे अपने अनुभव बताते थे। एक बार पूछा कि मात्सर्य के लिए क्या करना चाहिए, मात्सर्य निकालने के लिए। उन्होंने एक बहुत सरल उपाय बताया। वे कहे कि मैं बताऊं क्या है मात्सर्य, ऐसा है कि आप अब ऐसा अभ्यास करो कि किसी के अंदर कोई भी अच्छा गुण दिखाई पड़े, कोई कोई अच्छा कार्य, छोटा सा भी अच्छा कार्य किया तो उसकी प्रशंसा, मुक्त खंड प्रशंसा करो। तब क्या है, आप देखना प्रदक्षिण आपके अंदर से मात्सर्य बुद्धि चले जाएगी। ये बहुत बढ़िया उपाय है। हमारे अंदर प्रशंसा करने में बहुत लोभ है, हम दूसरे की प्रशंसा नहीं करते। तो ये प्रशंसा यदि आप कर सकते हैं दूसरे के, तो आपके अंदर से मात्सर्य बुद्धि चले जाएगी। तो ऐसे अभी उपाय तो बताना है जीवन के, इस आनंद को प्राप्त करने के लिए। इसलिए शास्त्र ने ये मार्ग अपनाया है, ये सुंदर कथाओं को बनाया और आपको उसको अपने आप, संस्कृत नहीं जानते हैं तो भी आप यदि कथा को हिंदी भाषा में भी पढ़ लेते हैं तो आपको आनंद होता है। और ये श्रवण करने के भी इसमें एक अलग माधुर्य है, क्योंकि श्रवण में सुनते समय जो भाव होता है, वक्ता का जो भाव होता है, वो उसमें रस को प्रकट कर देता है। क्योंकि रस तो प्रकट ही करना पड़ेगा ना, आनंद को प्रकट करना पड़ेगा। ये सारी बातें यदि हम विधिवत समझते हैं तो ये वो एक पंडित हो जाता है। ये सारी बातों को विधिवत उन्होंने जान लिया, पंडित हो गया। लेकिन गोपियों के जैसे ये बातों, इन बातों को यदि आप समर्पण से, भक्ति से समझते हैं तो भी न खलु गोपिका नंदनो भवान, ये स्थिति प्राप्त हो जाती। तो हम ब्रह्मास्मि की स्थिति है, तत्वबोध की स्थिति है, एक जगह नहीं। रास पंचाध्यायी में तो अनेकों स्थान में ये प्रकट होता है।
तो ये देखिए दो रास्ते, दो बिल्कुल एक ही फल को देने वाले दो रास्ते। ज्ञान में जाए, ज्ञानी तो आत्मैव मे मतम भगवत गीता में भी कहते हैं, और भक्त में भगवान तो भक्त के वश में रहते हैं। ज्ञानी को फिर भी कुछ समझा बुझा करके, जैसा उद्धव को किया था उसी प्रकार कुछ समझा बुझा करके भेज सकते हैं, लेकिन भक्त से भगवान कभी अलग हो नहीं सकता। देखिए हमारी संस्कृति में कितनी विशालता है, कितनी उदारता है। ऐसी संस्कृति कहां हो सकती है? और इसमें जन्म लेकर यदि हम इन सबको प्राप्त नहीं किए, केवल संसार की बातों में ही लग गए, तो बहुत हानि है। इह चेदवेदीद अथ सत्यमस्ति नाचेदिहा वेदीद महदी विनष्टि। तो इसलिए ये अवसर को प्राप्त करके इसी में आप लगिए। मैंने आज सोचा था कि थोड़ी देर अभी समय है कि कुछ उदाहरण भागवत का ऐसा दिखाएं जो आज की बात थी। निगम कल्पतरोर्गलितम फलम। तो निगम कल्पतरु सारे वेद के शास्त्र के ये कल्पतरु ही है। निगमश्च कल्पतरुश्च, ऐसे कर्मधारे करेंगे तो निगम कल्पतरु जैसे, जैसे कल्पतरु का अर्थ तो आज आपने सुनी ली है। जो आप संकल्प करते हैं वो प्रकट हो जाता है, संकल्प करने मात्र से प्रकट होता है। तो भागवत में ऐसे कुछ उदाहरण कि आपको अच्छा लगेगा, जो आप उपनिषद का अध्ययन करने के लिए सोचते या आप सोचते ये ज्ञानियों की बात है या हमारी बात नहीं है, तो उन्हीं बातों को भागवत में दूसरे शब्दों में बताया है। बिल्कुल उन्हीं मंत्रों को लेकर के बोला। ऐसे दो चार उदाहरण मैं बताऊंगा, बहुत अच्छा लगेगा। एक तो पहला हमारा उपनिषद है, उसका नाम है ईशावास्य उपनिषद। ये कुछ लोग सुने होंगे। ये शुक्ल यजुर्वेद के संहिता के अंतर्गत चालीसवां अध्याय ईशावास्य उपनिषद है, अंतिम अध्याय के रूप में है। जो शुक्ल यजुर्वेद अध्ययन करते हैं उनको मालूम। उसमें ईशावास्य मिदगुम सर्वम कहा। उसका अर्थ क्या है? यह संपूर्ण जगत, संपूर्ण सृष्टि ईश्वर के द्वारा ही संव्याप्त करना चाहिए, क्योंकि ईश्वर ही सब में है। जो हमें दिखता है, ये जो भवन बना हुआ है, अब आपको पूछेंगे ये ईश्वर है कि नहीं है? है, है या नहीं? नहीं दिखता है। ये तो ईंट, पत्थर, सीमेंट, सरिया आदि से बने हुए हैं। तो फिर ईशावास्य में ये ईश्वर कैसे हो गया? हम रजभूमि को, भगवान के जो पादस्पर्श, ये जो रजभूमि को अत्यंत पवित्र मानते हैं। जैसे हम विभूति धारण करते हैं, यहाँ के जो रज धूली है उसको भी विभूति जैसे धारण करने योग्य, कुछ करने की जरूरत नहीं। वो अपवित्रम पवित्रो वा कुछ मंत्र बोलने की जरूरत नहीं, उसको लगा दो, इतनी पवित्र। तो ये सारे जो दिखता है ईशावास्यम कैसे हो गया? ईश्वर ही है ऐसा। आप देखिए दिखता कुछ और है, यही तो भगवान की माया है, उसका स्वरूप कुछ और है। अब इसका एक हेतु आप देखिए, इसमें से ये जो भी इधर दिखता है ना, इसमें से एक कण भी आपने किसी ने, हमने किसी ने बनाया क्या? आप बोलेंगे नहीं, सभी के चंदा करके, सभी से पैसा लेकर के, सब मिल करके ये सामान, क्या सामग्री एकत्रित किए और बनाए। ये सत्य नहीं है। सत्य यह है कि हम में से किसी ने भी इसका एक कण भी नहीं बनाया, ना हम सब मिलकर के इसको बना सकते हैं, क्योंकि ये इसका जो उपादान कारण है ना, ये जो बना हुआ है ये मिट्टी से है। मतलब सीमेंट भी हो वो भी पत्थर का ही बनाया हुआ है, सब पत्थर से और उसमें केमिकल मिला करके सीमेंट बना देते हैं। ईंट भी मिट्टी का है और सरिया तो लोहा तो मिट्टी से ही निकलता है। तो ये सारे आप देखेंगे इसका कारण कौन है? इसका सबका कारण पृथ्वी है, धरती है ना। ये कपड़े हैं, ये सारे सब कुछ क्या है? ये धरती से बना हुआ पृथ्वी है। और पृथ्वी कहां से? जल से। जल कहां से? अग्नि से। अग्नि वायु से। ये विज्ञान के द्वारा सिद्ध की बातें हैं, ऐसे नहीं। ऐसे ही परिणाम होकर के वायु कहां? वायु आकाश में, जो आकाश दिखता नहीं। आकाश किसमें स्थित है? उस ब्रह्म में।
तो अब क्या है कि ये उस आकाश के भी कारण ब्रह्म से एक है, इसलिए ईशावास्यमिदम सर्वम। भागवत में इसको कहते हैं अष्टम अध्याय में आत्मावास्यमिदम विश्वम। देखिए कितने अद्भुत शब्द है, दोनों को जोड़ा है बस। ईशा के जगह आत्मा लगाया, वास्यम शब्द वही रखा, और सर्वम का पर्यायवाची है विश्वम। तो ये जो संयोग है यही हमको आनंद देता है। हम भगवान को साकार भी मानते हैं, साकार भी भगवान का रूप है, भगवान ने जन्म लिया है, भगवान ने लीलाएं की है, ये कोई भी कल्पना नहीं है, ठीक है। कोई भी कहेंगे ये कल्पना है, ये हमने देखा नहीं पांच हजार साल पहले, कौन देखा है? आप प्रमाण करो, प्रमाण प्रस्तुत करो बोलेंगे लोग। ये हमारे स्वरूप है, आनंद है। आनंद का आनंद जहां से प्राप्त हो रहा है वो असत्य नहीं हो सकता, वो असत्य नहीं हो सकता, वो सत्य है। इसलिए निगम कल्पतरु का ये फल है। तो जहां वेद के अर्थ नहीं लगते हैं वहां क्या करना चाहिए? वहां पुराण को अध्ययन करना चाहिए। वेद में कुछ तात्पर्य आपको समझ में नहीं आता है तो वहीं रुकना नहीं, पुराण का अध्ययन करें तो वेद का तात्पर्य समझ में आएगा। जो वेद में दो धाराएं हैं, ऐसे हमने सुना है, एक तो ऋषि धारा है, एक मुनि धारा बोलते, यानी आर्ष धारा और मुनियों की धारा, उनकी परंपरा। इसमें जो ऋषियों के वाक्य होते हैं, जैसे कर्मकांड में है ऋषियों के वाक्य है, अहर अहर संध्यामुपासीत यावज्जीवम अग्निहोत्रम जुहुयात, ये ऐसे वाक्य मिलते हैं। इन वाक्यों में आप कोई प्रश्न नहीं कर सकते। अहर अहर संध्यामुपासीता कुतः, क्यों प्रतिदिन सायं प्रातः संध्या क्यों करनी चाहिए, ये प्रश्न ननुनच नहीं कर सकते। इसको वैसे के वैसे मानना है, मान के आचरण करते जाना है। करने के बाद में आपको फल बाद में पता चलेगा। उस समय तर्क वितर्क नहीं करना चाहिए। इसलिए छोटे बच्चों को, बालक को उपनयन करा करके संध्या सिखाते हैं, वो ऐसे करते जाता है, बाद में उसके बुद्धि विकसित होती जाती है और वो सभी फल को प्राप्त करते बड़े विद्वान बन जाते हैं। ये होता है। अब ये कैसे होता है इसका कोई प्रमाण मत पूछो। इसको कहते हैं ऋषि धारा। वहां पूछना नहीं कुछ, नियम का पालन करना। लेकिन दूसरी धारा है मुनि धारा। मुनि धारा में ऐसा है कि जैसा बोला वैसा ही मानना नहीं, वहां आप पूछ सकते हैं। ये जो उपनिषदें जितने आते हैं ये अधिकतर उपनिषद में मुनिधारा में आते हैं, इसलिए वहां प्रश्न कर सकते हैं। वहां आप उपनिषदों में देखेंगे पत्नी पति से प्रश्न करता है, याज्ञवल्क्य से प्रश्न करते हैं आप मैत्रेयी, और गुरु शिष्य का संवाद तो प्रत्येक उपनिषद में प्राप्त होता है, तो वहां आप प्रश्न कर सकते हैं। अब ईशावास्यम इदगुम सर्वम ये उपनिषद का वाक्य है, तो प्रश्न होता है कि ईश्वर के द्वारा कैसे ये सब व्याप्त है, हम कैसे इसको प्रमाणित करें, कैसे इसको माने? आपको बोलेंगे भगवान के द्वारा सब व्याप्त है, भगवान सबके अंतर्यामी है। पूछेंगे ना ये भगवान कैसे अंतर्यामी है? यदि भगवान अंदर ही बैठा हुआ है तो हमें ऐसे दुख क्यों होता है, हमें ये परेशानियां क्यों होती है? बहुत सारे प्रश्न होते हैं। तो वहां तर्क दिया जाता है, वहां मनन करते हैं और आपको अनुभव में लाने के लिए चिंतन कराते हैं कि ऐसा चिंतन करो। तब कहते हैं जन्माद्यस्यतः, ये ब्रह्मसूत्र और भागवत में एक ही है। ये तर्क है, युक्ति है। जहां से जो उत्पन्न होता है वो उसका स्वरूप होता है। मिट्टी से उत्पन्न हुआ पात्र अमत्रादि मिट्टी का ही स्वरूप होता है। सुवर्ण से उत्पन्न हुआ आभूषण आदि कंकण आदि सब सुवर्ण ही होता है। तो आप अतिरिक्त करके अलग करके दिखाओ, आप प्रूफ करके दिखाओ, वो ऐसा नहीं है। इसलिए जन्म आदि यस्य, ये जो जगत दिखाई दे रहा है इसके जन्म कहां से हुआ है, वो तत्व सर्वत्र व्यापक है, क्योंकि उस तत्व से अतिरिक्त हो ही नहीं सकता। ये तर्क है, समझ रहे हैं ना? तो इसी को व्यास जी सुबह सुनाया, उसको मैं दूसरे ढंग से सुना रहा हूं।
कि ये देखे कितना बढ़िया उसका संयोग है। तो जो अत्यंत बुद्धिमान है, तार्किक है, कुशाग्र बुद्धि है, उनके लिए भी व्यवस्था है। आप उस प्रकार सोच करके सिद्ध करो, आपको अनुभूति होगी। और जो भाव से समझना चाहते हैं, अनुभूति से समझना चाहते हैं, उनके लिए भी है। इसलिए ये जो पुराण है हमारे पास, जितने भी पुराण हैं उसमें सर्व प्रथम भागवत महापुराण है। भगवान ने स्वयं कहा कि मैं अपने ही रूप में वहां भागवत के रूप में मैं विराजमान हूं। जब कहते समय कई लोग पूछते हैं, भागवत में कैसे भगवान हो सकता है, क्या अक्षरों के हैं भगवान? तो आप वहां कहना पड़ेगा सच्चिदानंद के रूप में है। आप शब्द के रूप में भागवत को लीजिए, किसी भी रूप में भागवत को लीजिए, भाव के रूप में लीजिए, कथा के रूप में लीजिए, वो आत्मा से अतिरिक्त नहीं है, ब्रह्म से अतिरिक्त नहीं है। तो वो ऐसे स्वरूप में उसको समझने की ये प्रक्रिया है। तो अर्थात उपनिषदों में जो संक्षेप में कहा उसको पुराणों ने विस्तार किया है। इसलिए इसमें कल्पना नहीं है। कल्पना कहां दिखती है? जहां अतिशयोक्ति जब बताते हैं ना, रूपक बताते हैं, वहां कल्पना दिखती है। ये रूपक का अर्थ होता है उदाहरण। एक को समझाने के लिए दूसरे के साथ मिला करके कहते हैं, ये उदाहरण होता है। उदाहरण में कभी ऐसा लगता है कि समझाने के लिए कुछ विस्तार कर दिया तो वो कुछ और ही जैसा हो जाता है। और अतिशयोक्ति में भी ऐसा दिखता है। अतिशयोक्ति का यह अर्थ है कि छोटी सी बात हो गई, हमने उसको इतना फुला करके बोला कि सुनने वाले अविश्वसनीय मान लिए कि बिल्कुल ही विश्वास ही नहीं कर सकते। तो ये दोनों बात जब आ जाती है तब हम संशय करते हैं। लेकिन जो भक्त होते हैं ना, उनको वहां कोई संशय नहीं होता है। भक्त को कभी संशय नहीं होता है।
और भक्त को पूछेंगे क्या आप मान के चल रहे हैं कि भगवान है, भगवान ये सब करता है, ऐसा यदि भक्त को पूछेंगे वो तो बोलते हैं नहीं नहीं, मान के चलने की बात नहीं है, मैं सत्य अनुभव कर रहा हूं। ये मान के चलने वाली बात जो है ना वो टेढ़ी मेढ़ी होती है, वो चंचल होती है। कभी आपने माना, कभी नहीं माना, कभी इस पक्ष में, कभी उस पक्ष में। भक्त को, जो असली भक्त होते हैं, अनन्य भाव से भगवान को समर्पित करते हैं, भगवान के आशीर्वाद को, भगवान के संबंध को साक्षात्कार करते हैं, उनको विपरीत भावना नहीं होती, संशय और विपरीत भावना नहीं होती। तो उनके लिए अतिशयोक्ति भी कुछ काम की नहीं, रूपक की भी आवश्यकता नहीं। लेकिन जिनके मन में भगवान अभी प्रतिष्ठित नहीं है, भगवान को व्यापक रूप में देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, जिज्ञासा है, तब उनके लिए कुछ लीलाओं की बात बतानी पड़ेगी, कुछ अतिशय बताना पड़ेगा कि भगवान ने ऐसी ऐसी लीलाएं की, ऐसी ऐसी सिद्धियां की। मैं एक दिन आपको उन सिद्धियों के बारे में भी बताऊंगा कि हमने सोचा है एक दिन आ, रास पंचाध्यायी का कुछ विचार करेंगे रास पंचाध्यायी में कि ये वास्तव में ये रास क्या है, ये रस जैसा ज-, आ, आज मैंने जो बोधघात में कहा, ये रस क्या है, उसको रास कैसे बनाया, उसमें इतने श्रृंगार रस क्यों भर दिए, इस पर हम एक दिन विचार रखेंगे। ये जो आप सुने हुए हैं, आप सब जानते हैं, मैं भी सुना हुआ हूं, आप भी सुने हुए हैं, उन्हीं बातों में कुछ मिला देंगे, कुछ अंश निकाल करके आपको बताएंगे। और ये सिद्धियां जो अतिशयोक्ति है, इनके विषय में भी कुछ विचार रखेंगे। तो इसीलिए हमारे हमारी जो संस्कृति है ना, ये अभी तक जीवित इसलिए है कि हमारे संस्कृति में सबके लिए स्थान है। भारत में देखिए, आपको भक्ति के, भाव के, भागवत के आनंद लेना है तो वृंदावन है। आपको यदि ज्ञान, तर्क, वितर्क, न्याय, सिद्धांत सब पढ़ना है, काशी है। आपको तपस्या करनी है, बद्रीनाथ है, केदारनाथ है, ऐसे वहां जाके आप कर सकते हो। आपको कर्मकांड करना है, उसके लिए कर्मकांड के क्षेत्र है, रेवा खंड कर्मकांड के और उपासना के क्षेत्र है। भारत में सभी प्रकार के हैं और तांत्रिक मांत्रिक करने वाले भी हैं, ऐसे बंगाल, आसाम आदि में वहां है।
तो ये देखिए कितने व्यापक है ये। तो सभी भाव से भगवान की ही हम आराधना करते हैं, यहां कोई भेदभाव नहीं। और जब हम शैव बनकर के विष्णु के बारे में सोचते हैं तो बोलते हैं हम शैव हैं, दूसरे विष्णु भक्त है, वैष्णव है। और भागवत में या शिव पुराण में अब कहीं भी देखिए, वहां तो ये दोनों को जोड़ते हैं, कहीं भी ऐसा विरोध नहीं रखता। ये तो मनुष्य है, क्योंकि मनुष्य भेदभाव को छोड़ नहीं सकता, उसको हमेशा भेदभाव चाहिए, तब इधर का उधर करते हैं। अब यहां भागवत में कितनी सारी कथाएं हैं। यहां गोपेश्वर महादेव, यहां से लेकर के कथा देखिए, शिव सर्वत्र है। और शिव पुराण में देखेंगे तो वहां स्पष्ट कहा है, जो विष्णु शिव भक्त होकर के विष्णु भगवान की निंदा करते हैं वो पापी है। शिव पुराण में स्पष्ट करते हैं। तो ये भेदभाव जो है ना, ये व्यावहारिक हमने बना रखी है और कुछ अपने लोभ के लिए बना रखे हैं, क्योंकि हमारे पंथ, हमारे साथी ये जो रखने के लिए कुछ नासमझी के कारण बना रखे। सत्य तो यह है कि ये जो संपूर्ण विश्व है ये भगवान का ही स्वरूप है, ईशावास्य है। और उस ईशावास्य को हम भगवान के रूप में यदि स्वीकार करते हैं, भगवान हमको आशीर्वाद देंगे। और वो आशीर्वाद क्या है? आनंद ही है। आशीर्वाद कहते हैं कि कभी ऐसा आता हो, आशीर्वाद दिखाई पड़ता हो, नहीं। आप जब कथा में बैठते हैं तो उस समय मैं देख रहा था सबके मुखमंडल कितने प्रसन्न हैं। अब ये जो प्रसन्नता है ये भगवान के अस्तित्व के बिना कैसे हो सकता है? तो यही तो आशीर्वाद है। इसके लिए हम सब कुछ निछावर करते हैं। देखिए, प्रेम के लिए, आनंद के लिए सब कुछ त्यागते हैं। प्रेम करने वाले होते हैं ना, जो जोड़ा बनते हैं, वो आगे पीछे का नहीं देखते। प्रेम हो गया तो ना परिवार का, ना इधर का, ना उधर का, कुछ नहीं होता है। क्योंकि वो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि प्रेम जो है आनंद का प्रकट रूप है, प्रकट भाव है।
इसलिए वह जब वो आनंद जब प्राप्त होता है तो सब कुछ हम भूलते हैं। कितने कमाए हुए धन को व्यतीत करते हैं एक क्षण के आनंद के लिए, कितने त्याग, कितने कष्ट अनुभव करके भी आनंद को प्राप्त करना चाहते हैं। इसलिए भगवान का स्वरूप जो सच्चिदानंद स्वरूप है, उसमें जो आनंद है उसका हम अनुभव करते हैं। वेद वेदांत में जो कहा वही भागवत में निगम कल्पतरु रूप जो भागवत है उसमें उसके फल के रूप में इसको प्रकट किया है। तो भागवत हम श्रवण करते हैं। इसी प्रकार रामायण है, इसी प्रकार अन्य अन्य कोई भी पुराण आप लेंगे उसी में से वो मिलता है। हमारे यहाँ एक बात कह करके मैं समाप्त करता हूँ, क्योंकि काफी समय से बैठे हैं, आ, थक जाते हैं। देखिए, हमारे आदि गुरु शंकराचार्य जी के बारे में आप सुने होंगे, आज भी यहाँ उनका स्मरण हुआ था। उनको कहते हैं आदि गुरु शंकराचार्य जी अद्वैतवादी है, आदि गुरु शंकराचार्य जी ज्ञानी है, ज्ञान की बात करते हैं। लेकिन आदि गुरु शंकराचार्य जी के रचनाओं में उनके अभी तक जितने रचनाएं मिली है, एक सौ चौसठ रचनाएं मिली है उनके नाम से। उनमें तिरानबे रचनाएं भक्ति स्तोत्र है। और उन भक्ति स्तोत्रों में आप अभी भी भारत में देखेंगे सबसे प्रचलित भक्ति स्तोत्रों में शंकराचार्य जी के स्तोत्र आते हैं। अद्वैत के भी स्तोत्र उन्होंने लिखे हैं, मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम, ये भी लिखे। कैसे हुआ ये संभव? जैसे आज व्यास जी बता रहे थे तो मुझे लगा वस्तुतः ये सबका समन्वय उन्होंने शास्त्रीय ढंग से किया कि भक्ति भी, और एक भक्ति नहीं, आचार्य जी की एक महत्व है शंकराचार्य जी का, आप देखेंगे उन्होंने कृष्ण भक्ति भी की, शिव भक्ति भी की, गणेश भक्ति भी की, और देवी के भी उनके स्तोत्र हैं, पांचों देवताओं के स्तोत्र हैं, यमुना के स्तोत्र हैं, गंगा के स्तोत्र हैं, काशी के स्तोत्र हैं।
अन्य अन्य जो आचार्य रहे हैं उन्होंने अपने अपने इष्ट देवों के स्तोत्र लिखे हैं, दूसरे के नहीं लिखे हैं। लेकिन इन्होंने तो आचार्य जी ने सबके लिखे हैं, क्योंकि उनके दृष्टि से अद्वैत में सभी अपने अपने, यदि आप गणेश जी की भक्ति करते हैं तो भी आपको परमात्मा मिल जाएंगे, शिव जी के भक्ति करते हैं तो भी आपको वही परमात्मा मिल जाएंगे, आप गोभी चंदन लगाते हैं तो भी आपको वही परमात्मा मिल जाएंगे, और आप गोबर के जो है विभूति लगाते हैं तो भी आपको वही भगवान मिल जाएंगे। इन पांचों को, पांच देवताओं को मुख्य मान करके सारे को एकत्रित कर दिया। इसलिए उनकी जो रचनाएं आप भगवत गीता में देखेंगे ना, आज जो आप बात कर रहे थे मुझे उस समय स्मरण आ रहा था, शंकराचार्य जी यहां तक कहे कि भक्ति, इतनी भक्ति, अनन्य भक्ति के विषय में उन श्लोक में वो भाष्य लिखते हैं। तो अनन्य भक्ति का मतलब क्या है कि भगवान से कुछ मांगना नहीं। ये तो सत्य है, हम सोचते हैं भगवान से कुछ मांगना नहीं, कोई अन्य बीच में ना आवे, वही अनन्य है। भगवान और आपके बीच में कोई व्यापार व्यवस्था ना हो कि हम दे रहे हैं आपको देना पड़ेगा, ऐसा नहीं। और यहां तक कहे शंकराचार्य जी कह रहे, देखिए आप मोक्ष भी नहीं मांगो। उन्होंने कहा कि आप मोक्ष के बारे में भी चिंता छोड़ दो, ये भी आशा मत रखो, क्योंकि मोक्ष तो, मोक्ष के लिए तो सब कुछ उन्होंने लिखा है, लेकिन वहां भक्ति में इतने तल्लीन होते हैं तो वहां ये कह देते हैं कि मोक्ष भी मांगना नहीं, मांगना ही छोड़ दो, क्योंकि मांगना जो है हमारी एक बुरी आदत बनी है, कहीं भी हम मांग लेते हैं, मांगे बिना नहीं रह सकते। ये जब छोड़ देते हैं तो सब कुछ भगवान देते हैं। यदि आपको संशय है एक बार आप करके देखिए। आप प्रतिदिन जब भजन करते हैं ना भगवान, रोज कुछ ना कुछ मांगते हैं, अथवा आप एक स्टैंडिंग रखा है, मतलब हमेशा एक मांगते रहते हैं। आप कुछ दिन के लिए मांगना छोड़ दीजिए और ये मांगिए सर्वे भवन्तु सुखिनः। ये आप मांग करके देखो, बाकी मांगना छोड़ दो, तो आपकी सारी इच्छाएं भगवान पूर्ण करेंगे और आपको पता नहीं लगेगा कि कहां कहां से क्या क्या हो रहा है। आपका कोई प्लानिंग की जरूरत नहीं। तो ये अनन्य भाव, तो इसलिए हमारे संस्कृति में ये सारा कुछ एक है। कोई भी मार्ग में आप भगवान के पास पहुंच सकते हैं अपने समर्पण भाव से। तो ऐसे ही कुछ बातें हम प्रतिदिन किया करेंगे। आपको अधिक समय नहीं लूंगा, क्योंकि जो भी यहाँ आया है तो अच्छा लगेगा, क्योंकि आपने भी कुछ अनुभव सुनाए और ये जो भी हम सुनते हैं तो जो हमको स्मरण आता है, मैं कथा में इसलिए बैठता हूँ, जैसे कथा सुनते हैं तो वो स्मरण आ जाते हैं, तो उसको आ, हम तैयार करते हैं, तो आपको फिर उसको दोबारा आज जैसा व्यास जी ने कहा कि एक मनन, एक पुनर्चिंतन हम करेंगे। ऐसा दो तीन विषय हमने चुना है, ठीक है। सभी को प्रणाम। हरि ओम। ओम सच्चिदानंद भगवान की जय। जय श्री कृष्ण भगवान की जय। राधे राधे। हरि ओम।
भगवान की जय। तो कथा तो आप सुनते ही हैं और सर्वत्र आपको कथा सुनने को मिल भी जाएगी, पर इस प्रकार का सत्संग बहुत दुर्लभ होता है। कथा में और सत्संग में यही अंतर है। कथा में भगवान के चरित्रों की प्रधानता होती है और सत्संग के माध्यम से उन विषयों पर गहर गंभीर चिंतन होता है। तो वो समीक्षा पूर्वक उन चरित्रों की चर्चा उपनिषदों के माध्यम से कथा और पुराण और उपनिषदों का सामंजस्य किस प्रकार से श्री स्वामी जी महाराज ने आज बताया, यही सब विषय चिंतन प्रतिदिन एक घंटे के लिए हम लोग पूज्य श्री स्वामी जी महाराज के मुखारबिंद से श्रवण किया करेंगे। तो कथा सुनने के बाद ठीक साढ़े आठ बजे, क्योंकि स्वामी जी बिल्कुल दो मिनट पहले आकर के, कोई हो या न हो, वो अपने समय से आकर के विराजमान होते हैं और समय पर ही विश्राम लेते हैं। इसलिए बिना किसी घड़ी का इधर उधर चिंतन किए आप ठीक घड़ी से साढ़े आठ बजे आइए और साढ़े नौ तक, साढ़े आठ से साढ़े नौ तक या पूज्य स्वामी जी के माध्यम से हम लोग ये सब सत्संग का लाभ लेंगे। और जो आज नहीं आ पाए हैं उन्हें भी बताइए और अधिक से अधिक संख्या में उपस्थित हो जाइए। बोल वृंदावन बिहारी लाल की जय।